दोस्तों व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी के बाद व्हाट्सएप को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया गया, जिसके बाद व्हाट्सएप ने बहुत सारी चीज़ों को क्लियर करने की कोशिश की और उसके बाद व्हाट्सएप ने यहाँ पर अपनी प्राइवेसी पॉलिसी में एक और नया अपडेट दिया। तो आगे आप इस वीडियो को देखते रहिए और आज की इस वीडियो में मैं आपसे इसी के बारे में बात करने वाला हूं। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करते हुए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है प्रज्वल, आप देख रहे हो Mahi Unbox. तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जब कुछ दिन पहले आप अपने व्हाट्सएप को यूज़ कर रहे होगे या आपने व्हाट्सएप ओपन किया होगा तो आपके व्हाट्सएप स्क्रीन पर कुछ इस तरीके का एक अपडेट मिला होगा इनकी नई प्राइवेसी पॉलिसी के रिगार्डिंग, जहां पर आप में से बहुत सारे लोगों ने इसको बिना पढ़े ही एग्री कर दिया होगा, क्योंकि आपको ये चीज़ें पता है कि अगर आपको कोई भी सर्विस यूज़ करनी है, किसी की भी सर्विस यूज़ करनी है, तो आपको उनकी प्राइवेसी पॉलिसी को मानना ज़रूरी है, तभी आप उनकी सारी सर्विसेज को आप यूज़ कर सकते हो। तो हालांकि दोस्तों यहाँ पर व्हाट्सएप ने यह भी क्लियर किया था कि अगर आप इनकी इस नई प्राइवेसी पॉलिसी को नहीं मानते हो तो वो आपके व्हाट्सएप अकाउंट को 8 फरवरी के बाद डिलीट कर देंगे। तो जिसको लेकर दोस्तों फिर बहुत सारे आपने सोशल मीडिया पे देखा होगा, बहुत सारे मिथ निकल कर आए, जहां ये कहा गया कि अगर आपने एक्सेप्ट कर लिया इनकी इस प्राइवेसी पॉलिसी को तो जो आपके व्हाट्सएप में डाटा चीज़ें हैं वो Facebook के साथ शेयर की जाएंगी। यहाँ पर पहली चीज़ निकल कर आती है कि जो चीज़ें आप पर्सनल चैट करते हो किसी के साथ, वो व्हाट्सअप जो है Facebook के साथ शेयर करेगा। फिर यहाँ पर निकल कर आया दोस्तों कि कुछ दिन पहले व्हाट्सअप में आपको पेमेंट के ऑप्शन देखने को मिले होंगे। बहुत सारे लोगों को कहा गया कि अगर आप व्हाट्सअप पेमेंट यूज़ करोगे तो आपके व्हाट्सअप पेमेंट के जो बैंक डिटेल हैं वो Facebook के साथ शेयर किए जाएंगे। फिर दोस्तों को ये निकल कर आया कि जो आपका कॉन्टैक्ट नंबर है व्हाट्सअप में वो Facebook के साथ शेयर कर कर मैच किया जाएगा कि ये आपका व्हाट्सअप नंबर Facebook पे किस आईडी के साथ यूज किया जा रहा है। और यहाँ तक कि ये भी कहा गया कि जो लोकेशन आप अपने फैमिली मेम्बर, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करते हो, उस पर भी व्हाट्सअप और Facebook नज़र रखेगा। जिसके बाद व्हाट्सअप ने बहुत सारी इन सारी चीज़ों को क्लियर करने की कोशिश की। उन्होंने ये कहा कि जो भी आपके पर्सनल चैट वगैरह हैं वो सभी एंड टू एंड इनक्रिप्टेड हैं, व्हाट्सअप उनको नहीं पढ़ता है। फिर ये भी कहा गया कि आप जो लोकेशन शेयर करते हो उसको भी हम बिल्कुल ट्रैक नहीं करते हैं, वो भी आपका जो आप जिसके साथ आप शेयर करते हो सिर्फ वही उसको ट्रैक कर सकता है। हम आपके कॉन्टैक्ट को Facebook के साथ शेयर नहीं करते, हम आपके पेमेंट्स डिटेल वगैरह भी व्हाट्सएप के साथ शेयर नहीं करते। तो ये सारी चीज़ें व्हाट्सएप की तरफ से क्लियर की गई। हालांकि बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर उसके बाद भी बहुत सारे लोगों ने बहुत अदर अदर ऐप्स का यूज़ करना स्टार्ट कर दिया, शिफ्ट होना शुरू कर दिया। चाहे वो बात कर ले यहाँ पर सिग्नल ऐप्स की, बहुत तेज़ी से पॉपुलर हो रहा है, टेलीग्राम पर लोग स्विच होने लगे, बहुत सारे तरह तरह के मैसेजिंग ऐप पर स्विच होने लगे। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपको जिस भी ऐप्स की एक बार मतलब आदत हो जाती है, चाहे बात कर ले आप व्हाट्सअप यूज़ कर रहे हो, Facebook यूज़ कर रहे हो, तो आप लगातार उसी को यूज़ करते हो, नए चीज़ों पर आप शिफ्ट होना नहीं चाहते हो।
तो वही यहाँ पर व्हाट्सअप को भी लगा, क्योंकि बहुत सारे इनके यूज़र जो हैं वो इन सारे एप्लीकेशन पर शिफ्ट होने लगे और अगर एक बार इनका यूज़र बेस शिफ्ट हो गया तो उसकी आदत उनको लग जाएगी, तो फिर वो व्हाट्सअप पे आने से बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी उनको, बहुत बहुत सारे लोग इन्हीं एप्लीकेशन को यूज़ करने लगेंगे। जिसके बाद व्हाट्सअप ने आपको इसी रिगार्डिंग आपको स्टेटस शो हुआ होगा बहुत सारी चीज़ों में, जहाँ पर यह कहा गया कि यही चीज़ें क्लियर की गई कि हम यहाँ पर आपके मैसेजेस को नहीं पढ़ते, हम आपके लोकेशन को नहीं ट्रैक करते हैं, हम आपके कॉन्टैक्ट को नहीं शेयर करते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्लियर हुई। फिर व्हाट्सअप की तरफ से एक और नया अपडेट निकल कर आता है कि अभी फ़िलहाल हम जो आपको प्राइवेसी पॉलिसी हमने आपको बताई थी वो हम यहाँ पर पोस्टपोन कर रहे हैं और ये हम आपको लगभग 15 मई के बाद ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर लागू करेंगे। व्हाट्सअप को ये लगा कि यहाँ पर मतलब ये चीज़ें हैं तीन महीने में लोग समझ जाएंगे, लोगों को समझ में आ जाएगा, फिर वो किसी अदर एप्लीकेशन पर नहीं जाएंगे। तो बेसिकली यहाँ पर व्हाट्सअप जो है वो हार चुका है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर व्हाट्सअप को कांटेक्ट किया, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म Twitter हो गया, इन सारी चीज़ों के थ्रू। तो व्हाट्सअप ने उनके बहुत सारी चीज़ों का रिप्लाई भी दिया। तो हालांकि व्हाट्सअप को ये डर ज़रूर है यहाँ पर कि अगर उनके जितने उनके यूज़र्स हैं, जो उनके यूज़र बेस है, अगर वो किसी अदर एप्लीकेशन पर शिफ्ट हो जाता है तो वो बिल्कुल यहाँ पर फिर से वापस नहीं आना चाहेगा व्हाट्सअप पर, क्योंकि जिस तरीके की व्हाट्सअप की पॉपुलैरिटी आपको पता है बहुत ज़्यादा यहाँ पर नुकसान हो सकता है व्हाट्सअप को। तो उसी को लेकर यहाँ पर फिर व्हाट्सअप ने नया अपडेट दिया कि हम तीन महीने तक इसको पोस्टपोन करते हैं तो चीज़ें धीरे धीरे नॉर्मल हो जाएंगी। बाकी यही चीज़ें यहाँ पर व्हाट्सअप की तरफ से निकल कर आती हैं और अभी फ़िलहाल व्हाट्सअप ने ये नहीं कहा है कि वो इनकी इस नई प्राइवेसी पॉलिसी को नहीं लागू करेंगे। तीन महीने बाद देखते हैं दोस्तों व्हाट्सअप की तरफ से और क्या नया अपडेट निकल कर आता है। क्या व्हाट्सअप जो है इसको पूरी तरीके से जो इनकी नई प्राइवेसी पॉलिसी है उसको यहाँ पर रद्द कर देता है या नहीं, ये चीज़ें दोस्तों हमें मई में ही पता चल पाएंगी। तो बाकी आप मुझे नीचे कमेंट में बताइए कि क्या आपने भी यहाँ पर बिना पढ़े ही इनकी प्राइवेसी पॉलिसी को एग्री कर दिया था, या अभी फ़िलहाल आप कौन से यहाँ पर मैसेजिंग ऐप का यूज़ कर रहे हो, सिग्नल यूज़ कर रहे हो, टेलीग्राम यूज़ कर रहे हो, मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई जरूर से इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कुछ ऐसी कमाल की वीडियोस के साथ। तब तक के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।